bjp ने अभी तक अपने चौहत्तर में से 69 कैंडिडेट उतार दिए हैं, पाँच सीटें बाकी हैं। प्रक्रिया बहुत पहले से शुरू हुई। क्या बात है, रायबरेली पर इतना सस्पेंस क्यों है bjp में?
अभी हम लोगों ने लगभग डेढ़ दो महीने पहले अपने प्रत्याशी चयन की प्रक्रिया को आपस में बातचीत करके, क्योंकि हमारा कार्यकर्ता आधारित संगठन है बड़ा हमारा, तो उसमें बातचीत करके हम लोग सारे विषयों को लेकर केंद्रीय चुनाव समिति में हम लोग गए थे। बातचीत हुई है। ये अंतिम चरण की सीटें हैं, सामान्यतः इसमें एक आध तीसरे चरण की भी है, तो उसमें पार्टी ने आपस में विचार विमर्श करके स्थानीय परिस्थितियों के हिसाब से हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। एक सीट आज भी घोषित हुई है, मुझे लगे शायद चार पांच सीटें बची हैं, तो उसमें भी जल्दी पार्टी केंद्रीय चुनाव समिति को उसमें निर्णय लेना है। हमारी तरफ से राज्य की ओर से केंद्र को अधिकृत कर दिया गया माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को, तो हो सकता है बहुत जल्दी एक दो दिन में आपको भारतीय जनता पार्टी के घोषित प्रत्याशियों के नाम आपके सामने आएंगे।
चाहे सपा हो चाहे congress, दोनों ने ही जातीय जनगणना को काफ़ी प्रमुखता से उठाया है अपने अपने मैनिफेस्टो में। तो आपको क्या लगता है कि ये यूपी की पॉलिटिक्स में या आने वाले इलेक्शंस में कुछ अपना रंग दिखा पाएगा या भाजपा को इसका तोड़ कोई खोज रही है?
निश्चित रूप से माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी और हमारी पार्टी का भी संकल्प है कि हमारी प्राथमिकता में महिलाएं हैं, किसान हैं, युवा हैं, गरीब है, ये हमारी प्राथमिकता में, ये हमारी जाति है और हमें इसी के आधार पर भविष्य में काम करना है।
हर बार ही हमने देखा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर व्यक्तिगत आरोप भी लगाए जाते हैं और हमले किए जाते हैं। इस बार उनके परिवार को लेकर सवाल उठा दिया गया।
आपने देखा होगा विपक्ष का कहीं ना कहीं ये हताशा का और कुंठा का प्रतीक है, उनकी हताशा दर्शाती है। और बीच में कब जितनी गाली, जितने असम्मानजनक शब्द, अपमानजनक शब्दों का इस्तेमाल विपक्ष ने प्रधानमंत्री जी के बारे में, उनके परिवार के बारे में किया है, ये कहीं ना कहीं हमारी जो परंपरा है, हमारी संस्कृति है, उसके विपरीत है। लेकिन देश की जनता और उत्तर प्रदेश की जनता का विश्वास मोदी जी के प्रति है। इस प्रकार का व्यवहार कहीं ना कहीं जो इनकी कुंठा है, हार की जो हताशा है, वो कहीं ना कहीं प्रदर्शित होती है।
ठीक है, लेकिन पीएम कहते हैं कि मुझे चाहे जितनी भी गालियां दो, मैं अपने संकल्पों को पूरा कर रहा हूं। संकल्पों में एक जिक्र राम मंदिर का हमेशा से रहा है। अब राम मंदिर बनकर तैयार हो चुका है, लेकिन अब भी सवाल राम मंदिर पर, सनातन पर बार-बार उठाए जा रहे हैं। क्या इस बार फिर राम मंदिर से जुड़ा कुछ हो सकता है?
या अब तो मथुरा की बारी है?
हमारे लिए 1988 के बाद सभी संकल्प पत्रों में, घोषणा पत्रों में राम मंदिर की चर्चा हम लोगों ने की है और हम सब लोगों के लिए गर्व की बात है कि जनता ने हमें चुना है जिन विषयों पर, हमारी सरकार ने उस पर काम किया है। राम के प्रति भगवान राम हमारे जीवन शैली में है, हमारे जीवन का हिस्सा है, करोड़ों देशवासियों की आस्था का विषय है और निश्चित रूप से मैं कह सकता हूं कि हमारी सरकार ने ऐतिहासिक काम किया है, ये कमिटमेंट को पूरा किया।
देखिए, सीएम योगी आदित्यनाथ भी जहां भी जा रहे हैं वो मथुरा का जिक्र जरूर कर रहे हैं कि अब मथुरा की बारी है, वहां हमारा फोकस होगा। तो क्या ये चीजें सिर्फ जनसभा तक हैं या कागज पर भी दिखेंगे?
हमारी सरकार अपनी आस्था, अपनी परंपरा, अपनी विरासत को लेकर आगे बढ़े, उस पर काम कर रही है। आपने देखा होगा पहले राम नवमी के जुलूस निकलते थे, दंगे होते थे, उन पर पथराव होता था, कांवड़ यात्रा निकलती थी, लोग उसे प्रतिबंधित करते थे, उसे रोकते थे। हमारी सरकार ने एक बेहतर माहौल बनाने का काम किया। आज का, जो कांवड़ यात्री हैं उन पर पुष्पार्चन होती है, फूलों की वर्षा होती है। तो हमारी जो विरासत है, हम आस्था को और विरासत को लेकर आगे बढ़ रहे हैं।
अभी जब उत्तराखंड में प्रधानमंत्री की सभा हुई है रुद्रपुर में, सिर्फ दो दिन के नोटिस पर उतनी बड़ी जनसभा हो गई। दो दिन पहले जानकारी दी गई थी स्टेट bjp पार्टी को और उसके बाद हो गई। तो ये इतनी जल्दी कैसे एग्जीक्यूट होता है?
नहीं, पार्टी का एक सिस्टम है, हम लोगों ने अपने संगठन को पूरा लगाया, नीचे बातचीत भी हमने मैसेज किया सब लोगों को। और माननीय प्रधानमंत्री जी के प्रति जो लोगों का विश्वास है, प्रधानमंत्री जिस तरह लोगों से कनेक्ट होते हैं, तो आप अगर विश्वास करोगे पार्टी जितना व्यवस्था कर रही है, हम जितने लोगों से संपर्क कर रहे हैं उससे पांच गुना लोग आ रहे हैं। आप वहां देखोगे, चाहे मेरठ की सभा हो, चाहे सहारनपुर की सभा हो, चाहे गाजियाबाद का रोड शो हो, चाहे पीलीभीत की सभा हो, ये लोगों की ऐतिहासिक उपस्थिति है।
कैसरगंज वीआईपी सीट है उत्तर प्रदेश की, वहाँ से कल एक बयान आ रहा था बृजभूषण शरण सिंह जी का कि पत्रकारों ने जब उनसे टिकट को लेकर पूछा तो उन्होंने कहा कि बताओ कौन काट रहा है मेरी टिकट। तो ये उनका ओवर कॉन्फिडेंस है या उनको दिलासा मिल गई कि टिकट मिलेगा? सर।
अभी जो चार पांच सीटों पर निर्णय नहीं हो पाया है या नहीं हुआ है केंद्रीय चुनाव समिति ने, केंद्रीय पार्टी ने, उसमें कैसर, कैसरगंज भी है और पार्टी को निर्णय लेना है। जो भी निर्णय लेंगे हम सब लोग उस निर्णय के साथ खड़े हैं।